1932 की यह गाड़ी है और आज तक इसे इतनी खूबसूरती से मेंटेन किया गया है कि आप सामने से देखेंगे तो आपको अचंभित होंगे आप कि कैसे इसे इस तरीके से रखा गया है।
उन्नीस सौ बत्तीस में बाबूजी इसको खरीदे थे, नया गाड़ी। जिस टाइम में इसको दाम था करीब चार हज़ार रुपया।
कोई बोल दे बहुत बहुत बड़ा ऑफर आ जाए कि हाँ इस गाड़ी को बेचना है।
ना ना ना, इसको बेचना नहीं है। बाप माँ बूढ़ा हो जाने से उसको क्या आदमी बाहर निकाल देगा घर से? ये भी अपना ही मालूम होता है कि बुज़ुर्ग है, हम हम लोग के ऊपर आशीर्वाद है इसको इसको बचा के रखना है। अगर इसको थपथपा के बोला जाता है, चलो बाबा हमको ले चलो, फिर जाता भी है और वापस भी आता है। बंद होता है तो घर में आके बंद होता है। हम लोग चाहते हैं कि कम से कम हम लोग का और भी जो पोता पोती रहेगा उन लोग जिसमें कि इसको मेंटेन रखे, इसको बेचने को सो, सोचा सोचे नहीं,
आने वाले करीब सत्तर अस्सी लाख रुपए, एक करोड़ के आसपास में अगर गाड़ी की कीमत भी चली जाए तो सर नहीं, एस एन चटर्जी हैं ये, ये बेचना नहीं है।
बेचना नहीं है।
नमस्कार, मेरे पीछे जो ये कार है आप इसे देखिए, विंटेज कार किस इसे कहते हैं और ये कोई ऐसी वैसी कार नहीं है, बहुत ही अहम है और झारखंड के परिप्रेक्ष्य में देखें तो इसकी काफ़ी महत्व है। इसी कार में बैठकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस रांची से रामगढ़ गए थे। आज उनकी जयंती है, इसलिए इस खास मौके पर इस गाड़ी को हम आपको दिखाने आए हैं। बेहद ही शानदार है ये गाड़ी, जब मैं सामने से देख रही हूँ इसका एक एक पार्ट जो है बेहद ही इसे अच्छे से मेंटेन किया गया है। आप सोचिए 1932 की यह गाड़ी है और आज तक इसे इतनी खूबसूरती से मेंटेन किया गया है कि आप सामने से देखेंगे तो आपको अचंभित होंगे आप कि कैसे इसे इस तरीके से रखा गया है। आप देखिए एक एक ड्राइविंग सीट से लेकर स्टीयरिंग से लेकर जितनी बैठने की जगह है, चाहे ये डोर हो, खिड़कियां हो, सब कुछ बहुत अच्छे से मेंटेन किया गया है। बहुत अच्छे से साफ़ सफाई की जाती है इसकी और क्योंकि एक ऐतिहासिक धरोहर है ये, इसलिए भी इसका काफ़ी ख्याल रखा जाता है। कार काफ़ी खूबसूरत है। इस कार को यह जो है डॉक्टर फणींद्र नाथ चटर्जी ने लिया था 1932 में। उनके बेटे हमारे साथ हैं इस वक्त। इस गाड़ी की तमाम इतिहास जो है हम उनसे ही समझेंगे, उनसे जानेंगे, क्योंकि वो हमसे उम्र में और तजुर्बे में दोनों में बहुत बड़े हैं, काफ़ी नॉलेजेबल हैं, तो उनसे इसकी जानकारी लेंगे। लेकिन इसे देख लीजिए, एक आकर्षक नंबर भी है यहाँ पर, बी आर एन सेवेंटी, उस समय का ऐतिहासिक नंबर है ये और काफ़ी अच्छी गाड़ी है। सर पहले तो आपको बहुत बधाई कि आपके पास इतनी पुरानी गाड़ी जिसमें नेताजी बैठ कर गए थे आपके पास।
ये तो हमारा, हम लोग के भाग के बात है, जो नेताजी इसमें बैठे थे और गाड़ी हम लोग अभी तक उसको सेवा जतन करके ठीक से रख रख सके हैं। और इसको हम लोग चाहते हैं कि कम से कम हम लोग का और भी जो पोता पोती रहेगा उन लोग जिसमें कि इसको मेंटेन रखे, इसको बेचने को सो, सोचा सोचे नहीं।
जी, आने वाले पीढ़ी एक, एक धरोहर के तौर पे कह सकते तो ये
हाँ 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 ये तो है ये ये मालूम होता है इसमें बैठने को पहले जो अगर इसको थपथपा के बोला जाता है चलो बाबा हमको ले चलो, फिर जाता भी है और वापस भी आता है। बंद होता है तो घर में आके बंद होता है।
अच्छा, सर ये इतना ईमानदार है ये गाड़ी अभी तक कि जहाँ आपके गंतव्य स्थान स्थान तक आपको पहुँचाता भी है।
हाँ ले भी जाएगा, ले भी आएगा और बंद अगर होने को होगा या पेट्रोल ख़त्म हो गया तो घर में आके होगा।
अब इसके पीछे की कहानी बताइए, कब इस गाड़ी को लिया गया, कितने में लिया गया, या फिर
उन्नीस सौ उन्नीस सौ बत्तीस में बाबूजी इसको खरीदे थे नया गाड़ी, जिस टाइम में इसको दाम था करीब चार हज़ार रुपया। तो अभी तो चार हज़ार उन्नीस सौ बत्तीस का वैल्यू पकड़ने से अभी बहुत हो जाता है। अब चल रहा है, ठीक है। तो बहुत तो
कैसे यहाँ वो कब आए, कब बैठे?
क्या इसमें नेताजी के बाबूजी ले आए थे वहाँ से
चाईबासा से।
चाईबासा से ले आए थे उन्नीस सौ चालीस में मार्च महीना का सत्रह तारीख को। और सत्रह तारीख को ले आए थे, अठारह उन्नीस दो दिन रांची में थे। रांची में आपको लालपुर में एफ एन आयकत बोल के हैं, उनको घर में वो ठहरे थे, लेकिन इस गाड़ी में करके रांची में दो दिन घूमे। और बीस तारीख को उनको बाबूजी लेके रामगढ़ गए। रामगढ़ में अधिवेशन हुआ। उसको बाद जब अधिवेशन ख़त्म हुआ, सुभाष बोस जी के लेके बाबूजी रांची रोड स्टेशन में छोड़ दिए, ताकि कलकत्ता चली गई गाड़ी में ट्रेन से।
तब से तो सब लोग जान गए होंगे कि इस, इसी गाड़ी से आए हैं गए हैं, तो लगातार मीडिया का आना जाना।
हाँ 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 ऐसा तो आ, आना जाना है ही है, अभी भी है। कल भी न्यूज़ चैनल से आया था, आपको न्यूज़ इलेवन से फ़ोटो भी ले गया है, उसको देखिएगा, वो छोड़ेगा मोबाइल में आपको मिलेगा।
आपको कैसे कहानी बताए होंगे आपके फादर की, हाँ नेताजी आए थे, आपका जन्म हुआ था?
ना, उस टाइम में मेरा जन्म नहीं हुआ था, लेकिन घर में माँ, बड़ा बड़ा भाई लोग, उन लोग से हम हमको पता चला।
अब कभी कोई बोल दे बहुत बहुत बड़ा ऑफर आ जाए कि हाँ इस गाड़ी को बेचना है,
ना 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 इसको बेचना नहीं है। बाप माँ बूढ़ा हो जाने से उसको क्या आदमी बाहर निकाल देगा घर से? ये भी अपना ही मालूम होता है कि बुज़ुर्ग है, हम हम लोग के ऊपर आशीर्वाद है इसको इसको बचा के रखना है।
उस समय चार हज़ार में खरीदा गया।
हम्म हाँ चार हज़ार में।
अभी कभी पूछे हैं कहीं मार्केट?
अभी अभी मार्केट में दाम करीब सत्तर अस्सी लाख रुपया तो मिनिमम होगा ही।
सत्तर अस्सी लाख। सोचिए करीब सत्तर अस्सी लाख रुपए, एक करोड़ के आसपास में अगर गाड़ी की कीमत भी चली जाए तो सर नहीं, एस एन चटर्जी हैं ये, ये बेचना नहीं है इसे कहना है।
बेचना नहीं है। विंटेज में कलकत्ता गए थे गाड़ी लेके, वहाँ एक मैंने विंटेज कार लेके आए थे, वो बोला बहुत तकलीफ़ हुआ है रांची से कलकत्ता आने में, गाड़ी को एक काम कीजिए, गाड़ी हमको दे दीजिए, आपको दस लाख रुपया कैश दे रहे हैं और एक ठो नया गाड़ी दे रहे हैं। हम लोग बोले भाई हमको बेचना नहीं है, हम बेचने के लिए थोड़े आए हैं यहाँ, तो विंटेज रैली में आए हैं।
अच्छा, जहाँ विंटेज कार लगाया गया था वहाँ पे, वहाँ ऐसे लेकर गए थे आप।
हाँ हाँ। फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में हम लोग ये गाड़ी लेके टाटा गए थे विंटेज रैली। उसको लोगो भी है लेकिन खुला हुआ है अभी, उसको फिट करेंगे, लोगों को लगा देंगे।
और झारखंड में इससे जुड़ी और कुछ कहानी हो?
और ऐसा कोई नहीं है। पहले तो ये सब क्रेज़ नहीं था विंटेज गाड़ी का, अभी तो जितना दिन जा रहा है उतना बढ़ रहा है।
अब जो है लोग इसकी मांग काफ़ी करते हैं और नेताजी सुभाष चंद्र बोस का झारखंड से गहरा जुड़ाव रहा है। कई लम्हों को उन्होंने जो है यादों में समेट रखा है, खासकर रांची से रामगढ़ के जो अधिवेशन हुए थे उस वक्त वो, और झारखंड वो आते थे 1928 से लेकर 1941 के बीच में कई दफ़ा वो झारखंड आए, लेकिन उसमें एक महत्वपूर्ण जो था 1940 वाला एक समय था जब इस कार में, इसी विंटेज कार में बैठकर वो गए। मैंने इधर से आपको दिखा दिया है, एक बार इधर से कोशिश करती हूँ कि आपको विजुअल्स से दिखा दूँ सारी चीज़ें, ताकि हर कोई झारखंड का हर एक वासी जो है या देशवासी समझ सके कि हमारे पास, हमारे झारखंड में रांची में कितनी बड़ी धरोहर है हमारे पास। देखिए यह कार एकदम खूबसूरती से मेंटेन किया हुआ है आज तक, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही आकर्षक है। पहली नज़र में जब आप इसे देखेंगे एक बार तो आपको लगेगा कि इस पे बैठकर एकदम ड्राइविंग सीट पर बैठकर इसे ड्राइव ज़रूर किया जाए, इस पे एक ड्राइव ज़रूर लिया जाए। बहुत ही अच्छा है। बेसमेंट में इसे रखा गया है। इसका ये पीछे का हिस्सा है, आप देखिए उस वक्त इस तरह की विंटेज कार में जो है ऐसे पीछे बनाए जाते थे और बहुत ही सुंदर है, बहुत ही आकर्षक है।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस एक युवाओं के लिए बड़ी प्रेरणा स्रोत, वह ऐसी सोच रखते थे वो, जिससे हर कोई, हर युवा को उनकी सोच से प्रेरित होना चाहिए और उनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए। जिस तरह से उन्होंने आज़ादी का बिगुल फूका, जिस तरह से देश की आज़ादी में एक अहम हिस्सा उन्होंने निभाया, उस तरह की सोच हर एक युवा को रखनी चाहिए। झारखंड से वैसे भी उनका एक गहरा जुड़ाव है। गोमो स्टेशन पर जो इस वक्त धनबाद गोमो रूट पर है, उस पर वहाँ उन्हें देखा गया था आखिरी बार। तो उसके बाद ही उस स्टेशन का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेशन रखा गया। और ये सब जो है एक झारखंड के देश के जो क्रांतिकारी थे, जिसके जो आज़ादी क्रांतिकारी थे, उन सभी का जुड़ाव झारखंड से रहा है। और ऐसे में इस कार को आज दिखाना हमारा यही मकसद है कि आप इस कार को देखें, समझें कि कितनी बड़ी चीज़ है हमारे झारखंड में जो डॉक्टर फणींद्र नाथ चटर्जी के यहाँ है। अभी उनके बेटे असिन चटर्जी ने आपको पूरी डिटेल्स बताई कि कैसे 17 मार्च 1940 को वो यहाँ आए थे, चाईबासा से उनके पिताजी लेकर आए थे। उसके बाद दो दिन तक इसी कार में वो सफ़र करते रहे, इसी कार से रामगढ़ गए, अधिवेशन हुआ, फिर वापस रांची रेलवे स्टेशन छोड़कर आए। तो एक बड़ी चीज़ है, एक बड़ी उपलब्धि है हमारे लिए।
बायोम सालों से मेडिकल एग्जाम प्रिपरेशन के लिए झारखंड में है सिर्फ एक नाम बायोम, जिसने दिए हैं highest number of selection from Jharkhand in NEET 2022।
और अब बायोम लेकर आए हैं नीट 2023 में अपियरिंग स्टूडेंट्स के लिए सुनहरा मौका। ज्वाइन करें four months crash course starting from 9th January 2023। Enroll now. Biome, a leading institute for pre medical exam.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.